नमस्कार, मैं योगिंद शर्मा, आप सभी का स्वागत करता हूँ पिरिये दोस्तों, आप सभी ने पिछले अध्याए में मेश लगन की कुंडली के योग कारक, मारक वे संग्रह के बारे में जानकारी प्राप्त की आज आगे हम इस अध्याए में व्रिस लगन के उपर चर्चा करेंगे वे इसके योग कारक, मारक वे संग्रह कैसे होते हैं उन पर ध्यान देंगे मित्रो, आगे चर्चा करने से पहले मैं आप सभी लोगों से एक निवेदन करना चाहता हूँ कि यह कुंडली आप अंत तक देखते रहिए इस तरह से अगर आप इसको पूरा आखिर तक देखेंगे तो निश्चे ही आपको योग कारक, मारक ग्रह के बारे में जानकारी प्राप्त होगी जो कुंडली विवेचन के अंदर या कहिए कुंडली को पढ़ने के अंदर सबसे ज़्यादा जरूरी काम आएगा और आप आसानी से अगर इन चीजों को कंठस्त कर पाते हैं या थोड़ा सा अपने जहन में बिठा लेते हैं तो निश्चित ही आप इसी अध्याय से कुंडली का विवेचन करना शुरू कर सकते हैं यह मेरा पूर्ण विश्वास है इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक देखें और इसके योगकारक मारक संगरे को कैसे जाना जाता है उसके सिध्धान्त को अच्छे से समझ ले धन्यवाद अब आज हम आगे चलते हैं मित्रो यह आपके सामने एक विरस लगन की कुंडली लगी हुई है विरस लगन की कुंडली इसलिए क्योंकि यहाँ पर लगन में दो नमबर लिखा हुआ है और दो नमबर रासी हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि दो नमबर लिखा हो या विरस लिखा हो दोनों एक ही बात होती है दोस्तो अब आगे आप इस चार्ट को ध्यान से देखिए इसके अंदर अधिकतर बाते वो लिखी हुई हैं जो हम पिछले अध्याय के अंदर आपको बता चुके हैं अगर आपने हमारे पहले अध्याय अच्छे से देखे हैं तो ये चीज़े आपको देखते ही आपके जहन में आ गई हूँ फिर भी मैं आपकी सुईधा के लिए यहां इन चीज़ों को एक बार फिर से बता देता हूँ किर्प्रा आप ध्यान से देखें ये व्रिस लगन की कुंडली है द्रिस लगन दो नमबर हुआ यानि के इसके स्वामी हुए शुक्र इसके बाद दूसा लगन है मिथुन मिथुन के स्वामी हुए बुद्ध इसके बाद चोथा भाव है तीसरा भाव है करक रासी करक रासी के स्वामी है चंद्रमा पांच नमबर जहां लिखा है सिंग रासी, सिंग रासी के स्वामी है सूर्ये, छे नमबर कन्या रासी, कन्या रासी के स्वामी बुद्ध, साथ नमबर तुला रासी, तुला रासी के स्वामी सुक्र, आठ नमबर वृष्चिक, वृष्चिक के स्वामी हुए मंगल, नो धनु के स्वामी गुरू, इसके बाद मकर, मकर रासी के स्वामी हुए सनी, फिर कुम, कुम रासी के स्वामी भी सनी इसके बाद बारा नंबर जहां लिखा हुआ है, वो एकाद्स भाव, वहाँ पर मीन रासी है, मीन रासी के स्वामी हुए गुरू इसके बाद बारवे भाव में एक नमबर लिखा है जो मेज रासी कहनाई और मेज रासी के स्वामी है मंगल इसी तरह से आपके कुमली के दूसरी तरफ हमने ग्रहो की आपस में मित्रता वे सत्रूता का चार्ट पनाया हुआ है जो आप पिछले अध्याय में अच्छे से जान चुके हैं फिर भी आपकी रिमाइन कराने के लिए में एक बार यह दुबारा बतायता हूँ सूर्य चंद्रमा मंगल गुरू ये सब आपस में मित्र समू है इसके विपरीद सुक्र सनी राहु केतू ये चार ग्रहों का एक विपरीद समू है जो चारों आपस में मित्र हैं लेकिन सामने वाली पार्टी से सत्रूता का व्यावार करते है इसी तरह से बुद्ध यहाँ पर नूटल होता है जो दोनों गुरुप के साथ मित्रवयत वैवार करता है लेकिन चंद्रमा और मंगल उसके नैसरजिक सत्रू है चलिए अब आप इस लगन के अंदर योगकारक मारक वैसंगर हैं कैसे आएंगे कैसे देखते हैं उसके उपर चर्चा करते हैं सरपर्थम यहाँ पर दो नंबर रासी लिखी गई है यानि के दो नंबर रासी विरस हुई और विरस के स्वामी हुए सुक्र सुक्र भगवान ने इस कुंड़ी के अंदर खुज मकान मालिक बनते हुए अपने पास दो भावों का परतिनित दुलिया शरपर्थम वो लगनेज बने, साथ ही उन्होंने छटा भाव लिया, सस्टेस एक स्थान उन्होंने केंदर में लिया, एक स्थान उन्होंने त्रिक भाव में लिया त्रिक भाव के उपर हमारा तिर्कोन ज़्यादा भारी रहता है जिस कारण से लगनेश होने के नाते सुक्र इस कुंडली के सबसे ज़्यादा योग कारग्रे बने इसके बाद बुद महराज तीसरी रासी दूसरा भाव जहां पर मिथुन रासी लिखी है मिथुन रासी के स्वामी हुवे बुद और बुद देव को सुक्र महराज से दूसरा और पाच्वा भाव प्रात हुआ दूसरा भाव हमारा धनकुटम वानी का है पाच्वा भाव हमारी संतान विद्या और अंसर्टेन गेन का है ये दोनों भाव एक भाव तर्थस्ट है जो सेकिंड भाव है पाँचवा भाव तिरकोन में स्थान दी तो बुद्ध देव को सुक्र देव से एक स्थान द्वित्ते मिला दूसरा तिरकोन में स्थान मिला जिस कारण से यहे भी इस कुंडली में अतियोग कारग्र है बन गए क्योंकि बुद्ध देव अगर आप तालिका देखेंगे तो सुक्र के मित्र भी होते हैं अब आगे देखिए आगे तीसरे भाव में करकरासी को स्थान मिला करकरासी के स्वामी हुए चंद्रमा चंद्रदेव को सुक्र महराज ने छोटे भाई बहन, मेहनत, छोटी यात्रा वे प्राकर्म का भाव दिया एक तो कुंडली में यह भाव सही नहीं होता क्योंकि त्री सडाए के अंदर यह आता है उपर से यह लगने सुक्र के सत्रू है इसलिए चंद्रमा यहाँ पर मारक की भूमिगा में आ गए और चंद्रमा को यहाँ पर मारक बनना पड़ा अब आगे चोट्था भाव जहाँ पर पांच नमबर लिखा है पांच नमबर सिंग रासी इनके स्वामी हुए सूर्य देव सूर्य देव को सुक्रत ने चोट्थे घर का मालिक बनाया और सुक्स्वीधा माता वाहन भूमि आदी का घर है सुक्र देव ने सूर्य को अच्छा घर केंद्र में परदान किया लेकिन सूर्य और सुक्र देव की आपस में सत्रूता है इसलिए घर अच्छा भी है लेकिन लगने से सत्रूता होने के कारण सूर्य देव इस कुंडली में सम ग्रह हो गए यह आप अच्छे से जान लीजिए अच्छे भाव का स्वामी होना और लगने से सत्रूता रखना आदमी ग्रहे न्यूटल पोजिशन में आ जाएगा इसलिए यहाँ पर सुर्य देव सम हो गए स्वामी हो ग्रहे अगे पांच्वा भाव जहां पर अठनबर लिखा है यह हुई वरिश्चिक राशी और वरिश्चिक राशी के स्वामी हुए मंगल मंगल महाराज को शुक्रदेव से एक तो सात्वा घर प्राप्थ हुआ जो दामपत्य सुक्का है साथ में ही मंगल देव को बारवा भाव जहां पर एक नमबर लिखा है व्यव भाव वहां स्थान प्राप्थ हुआ जो हमारे होस्पिटल जेल यात्रा और व्यव का है वो स्थान सुक्रदेव ने मंगल महराज को उपलवद कराया अब यहां पर एक स्थान मंगल देव को केंदर में मिला और एक स्थान तरीक में मिला दोनों ही भाव इस कुंडली में जो एक मारक है और दूसरा बारवा भाव जो तरीक है वो भी मारक की भूमिका में हैं और उपर से ये सुक्रदेव के सत्रू हैं, जिस कारण से मंगल इस कुंडली में बहुत ज़्यादा अति मारक बने और मारक की स्तिति में आ गए। अस्ठम स्थान प्राप्थ हुआ, जो अंसर्टेन लोस और अप्स्टेकल का भाव है, आयू स्थान है, जिसे सबसे बुरा माना गया है, वह स्थान गुरुदेव को मिला, साथ ही गुरुदेव को त्री सडाय में एकाज भाव, ग्यारवा भाव का स्वामी भी प्राप्थ को दोनों ही बुरे भाव का स्वामित मिला, साथ ही लगन से उनकी सत्रुता होने के कारण, गुरुदेव भी इस कुंगली में मारक की भुमिका में आ गए, जो अपनी दसा अंतर दसा में इस कुंगली में अच्छा फल नहीं दे पाएंगे, आगे हमारा नौवा इस्थान, नौवा भाव जहां दस नमबर लिखा है, दस नमबर का मतलब मकर रासी, मकर रासी के स्वामी हुए सनी, सनी देव को भाग्य भाव, भाग्य स्थान मिला, पिता का स्थान मिला, साथ ही सनी देव को दसम भाव, हमारी आजवीका का भाव भी मिला, दोनों ही स्थान इस कुं अब आप देखिए इस कुंडली में योगकारक और मारक जो आपके सामने आए हैं, वो इस परकार हैं, योगकारक ग्रह सुक्रदेव, बुद्देव और सनी इस कुंडली के सबसे ज़्यादा योगकारक हैं, चंद्रमा, मंगल, गुरू इस कुंडली में सबसे ज़्यादा मारक है और सूर्य देव इस कुंडली में सूर्य हैं जो न्यूटल रहेंगे साथ में आप ये देखिएगा जब भी इन ग्रहों की योगकारग्र है, मारग्र है या संग्रहे की दसा चलेगी, ये सबी अपनी अपनी दसा या अंतर दसा में अपनी योगकारग्र ता मारक्र के हिसाब से जातक को अच्छा या बुरा फल पर दान करेंगे लेकिन इस कुंडली में अब एक चीज और देखने की है योक कारक, मारक और समग्रे के अनुसार हम कुंडली का विवेचन कर सकते हैं लेकिन मारक तो हमेशा मारक ही होता है जो हमें हमेशा असूफ़ फल देगा जब उसकी डसा अंतर डसाएगी लेकिन योक कारँक ग्रे जिसे हम अच्छा फल देने वाला मानते हैं अगर उसकी भी इस्तिती अनुसार जो भाव के अंदर इस्तिती है वो गलत हो जाए तो योग कारग्रह भी आपको असुफल दे सकता है जैसे योग कारग्रह सुक्र बुद्ध वैसनी इनका संबंद अपनी नीच राजसी से हो जाए या त्रिक भाव 6-8-12 से इनका संबंद हो जाए तो योग कारग्रह भी इस कुंडली में मारक की स्तिती में आ जाएंगे जो हमें अपनी दसा अंतर दसा में अच्छा फल परदा काम नहीं कर पाएंगे इसी तरह से आपने आज योग कारग्रह के उपर चर्चा की है इसे आप अच्छे से देखें और समझें जो आपको आगे काफी काम आएगी मित्रो आज आपने व्रुस लगन की कुंडली पर जानकारी प्राप्त की इसके अंदर बनने वाले योग का अगर इन चीजों को आप अंतक वीडियो को देखकर अच्छे से कंठस्त करेंगे तो आप निश्ची थियास से कुंडली का विवेचन शुरू कर पाएंगे धन्यवाद जाते-जाते मैं आपसे यह निवेदन करना चाहता हूं कि अगर यह वीडियो आपको अच्छा लग है तो खिर्प्या इस वीडियो को लाइक कीजिए वैसाथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लगा गंटी का बटन दबा दीजिए ताकि समय समय पर जितने भी अध्याय हैं वह आपको उपलब होते रहें और आप ग्यान प्राप्त करते रहें झाल